साई की बद बच्छे, तुम नहीं जानते मेरे बच्छे तुम्हारे साई की ताकत का अंदाजा तुम नहीं लगा सकते मेरे बच्छे साई की ताकत वो ताकत है कि जिससे पुल अब्रहमान भी मैं बदल सकता हूँ मेरे बच्छे मैं एक पल में वो हर एक चीज बदल सकता हूँ मेरे बच्चे सब कुछ सब कुछ तुम्हारे साइं के हाथ में है मेरे बच्चे सब कुछ तुम्हारे साइं की वो ताकत है न जिसका अंदाजा कोई नहीं लगा सकता मेरे बच्चे कोई नहीं और तुम जो मेरे बच्चे इतने दिल से रोज प्रातना करते हो न, मेरे सामने बैठ कर मेरे बच्चे, वो सीधा तुम्हारे साई तक पहुँचती है मेरे बच्चे, तुम्हारे दिल की अवास तुम्हारे साई तक सीधा पहुँच जाती है मेरे बच्चे, जो तुम सोच र लड़ाई चल रही है ना तुम लड़ रहे हो अपने हग के लिए तो चिंता मत करना वहाँ पर सब कुछ तुम्हारे पक्ष में होता चला जाएगा तुम बिल्कुल चिंता मत करना और जानते हो तुमारे खुश नसीबी क्या है कि तुम मेरे बच्चे बन चुके हो क्योंकि म मेरे बच्चे बन गए होना तो तुमने भटकना बंद कर दिया ये तुम्हारे खुश नसीबी है कि तुम मेरे बच्चे बन चुके हो अब मैं तुम्हें सही रास्ते पर ले जाओंगा मेरे बच्चे और अब तक तुम जो आ चुके होना मेरे बच्चे बन चुके हो तुम बिल्कुल सही रास्ते पर हो मेरे बचे अब मैं तुम्हें कहीं भटकने नहीं दूँगा तुम्हें कहीं भटकने की जरुवत नहीं पड़ेगी अब तुम्हारे रास्ते बिल्कुल सीधे-सीधे हैं मेरे बचे बिल्कुल सीधे तो मैं कहीं जाने की कहीं भटकने की कोई जरुवत नहीं मेरे बच्चे और सुनो मेरे बच्चे घर के कामकाश तो होते रहेंगे मेरे बच्चे ये तो आए दिन की काम है ये तो एक जिंदगी का मेरे बच्चे हिस्सा है कामकाश तो मेरे बच्चे लेकिन जब भी मौका मिलत पूरे दिन की चुट्टी लो लेकिन आदे दिन की चुट्टी लो या फिर महीने में एक ही चुट्टी मेरे बचे जाया करो मेरे बचे इन सब जगाएंपर जाया करो अगर तुम्हे समय मिलता है न तो जाया करो मेरे बच्चे तुम जानते हो मुझे संगत बहुत पसंद आती है और जो लोग सामोहिक मिलकर न मेरे बच्चे मुझे बुलाते हैं मेरा नाम जाप करते हैं मेरा मंत्र जाप करते हैं मुझे भजन सुनाते है न तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और सब बच्चों की प्रातनाई मेरे पास सीधी पहुंशती है और मैं अशिरवाद भी देता हूँ और कई मेरे बच्चे न सापताहिक परायन भी रखते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है सामोहिक में तो तुम उसमें भी शामिल हो जाया करो ना मेरे बच्चे, ऐसा कर लिया करो, कि किसी यंत्र के द्वारा, तुम उसमें शामिल हो जाया करो मेरे बच्चे, और वो सेवा किया करो, अगर नहीं समय मिलता, तो वो सेवा करो, वो सेवा तो तुम कभी भी कर सकते हो, दिन में, रात मे कभी भी जब तुम्हे समय मिले मेरे बचे लेकिन इसे अपने हाथ से गवाया मत करो और सुनो जो लोग तुम्हें तबहा करने की सोच रहे है नवह उसी अगनी में खुद जल जाएंगी मेरे बचे खुद जल जाएंगे तुम देखना मेरे बचे वह तुमसे कहते हैं ना कि एक रुपया अपनी जेब से नहीं देना पड़ेगा, मैं नहीं देने दूँगा मेरे बच्चे, उन्हें क्या लगता है, कि तुम अकेले हो, तुम कमजोर हो, नहीं, तुम्हें अभी नहीं जानते वो, कि तुम्हारा पूरा परिवार, तुम्हारा साई है, तुम्हारी साई मेरे बचे गलती दोनों तरफ से होती है किसी की जादा होती है तो किसी की कम होती है लेकिन गलती तो दोनों तरफ से होती है लेकिन उस गलती के बारे में बैठ कर समझदारी से बात करना और बत्तमीज से बात करना ये दोनों अलग अलग पहलू है मेरे बचे लेकिन तुम जा और को ठीक नहीं करना, तुम्हें अपने आपको ठीक करना है, अपने रास्ते तुम्हें खुद बनाने हैं मेरे बच्चे, ना कि किसी और के रास्ते मेरे बच्चे, अपने रास्ते अच्छे करो, तुम जानते हो, जो मैं तुमसे ले रहा हूँ ना, उसके बदले मैं तुम् मैंने तुमसे लिया है, क्या वो ऐसे ही ले लिया, नहीं मेरे बच्चे, जब मैं अपने बच्चों से कुछ लेता हूँ ना, तो बहुत सोच समझ कर लेता हूँ, क्योंकि मैं उससे भी खूबसूरत, उससे भी बहतर अपने बच्चे को देना चाहता हूँ, कि मेरे बच्चे कि जिन्दगी में न सिर्फ कुछ दिनों की नहीं हमेशा हमेशा के लिए खुशी हो जिन्दगी भर के लिए खुशी हो मेरे बचे मैं चाहता हूँ कि तेरे जोली में हमेशा हमेशा की खुशियां डाल दू मेरे बचे हमेशा हमेशा की और बस वही खुशी मैं तुम्हें देना चाहता हूँ मेरे बचे बहुत सारी खुशी और सुनो मेरे बचे मैं जानता हूँ कि तुम्हारे उपर बहुत सारी जिम्मेदारिया है बहुत सारी जिम्मेदारिया तुम्हारे कंदों पर आ चुकी है मेरे बचे औ और जमा भी कर पाओगे तुम देखना, आगे चल कर तुम सब कर पाओगे अपने हिसाब से, मैं ऐसा कुछ करने वाला हूँ, और सुरो मेरे बच्चे, आज तुम्हारी फोन पर किसी से बात होगी, किसी मेरे बच्चे से बात होगी, और बात होते होते मेरे बच्चे, जिस च चिंता रखना उसके आगे वो तुम्हें बताएगा वो मेरा ही बच्चा होगा वो समझना जबान उसकी चलेगी लेकिन शब्द तुम्हारे साइं के होंगे यह याद रखना मेरे बच्चे वो हल मैं ही तुम्हें बताऊंगा वो हल जानना और उस चिंता को खतम करना मेरे बच्चे उतना निकाल लो, क्योंकि दरिया में कभी कोई कमी नहीं आती, मेरे बच्चे बहुत हैं, लाखों हैं, हजारों हैं, करोडों हैं, वो जितना चाहते हैं बस मुझसे मांग सकते हैं, मुझसे ले सकते हैं, मैं उन्हें देने ही बैठा हूँ, बस मेरा बच्चा मेरे पस आए तो सही, मांगे तो सही, उद्धम तो करे, अगर तुम घर बैठे-बैठे, सब कुछ चाहोगे, कि मैं बैठे-बैठे सब कुछ ले लूँ, तो ऐसे तो नहीं होगा ना, मेरे पास आना पड़ेगा, मुझसे कहना पड़ेगा ना, कि साई, मुझे इस चीज़ की है ना तो हां मेरे बच्चे सच में मैं उसमें हूँ तुम पूछ रहे थे ना तो हां मेरे बच्चे सच में तुम्हारा साई उसमें विराजित है मेरे बच्चे उस चित्र में बैठा बैठा मैं सब देखता हूं मेरे बच्चे सब देखता हूं तुम्हारी दिन चर्या तुम तुम्हारी सेवा देख करना मेरे बच्चे मुझे हैराने भी होती है। खुद चाहे भूके रह जाओगे लेकिन मुझे खिलाए बिना खुद बिलकुल भी नहीं खाते हो। इतना प्यार करते हो अपने साइश को खिलाए बिना खुद एक दाना भी अपने मुख में नहीं र बच्चे सब बदल दूँगा। खुश रहो मेरे बच्चे हमेशा खुश रहो। आज का मध्यान साइश संदेश समाप दूआ।